हेलो दोस्तों, तो फिर से एक नए वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो आज हम ना मुंबई में माटुंगा में famous South Indian shops visit करेंगे और वहाँ की इडलियाँ हम ट्राई करेंगे। तो मैं टॉप फाइव शॉप्स में गया था और यहाँ की इडलियाँ मैंने एक एक करके ट्राई की थी। तो आप वीडियो को एंड तक देखना कि कौन से प्लेस में कौन सी कौन सी हमने इडलीज ट्राई की थी और सब अलग अलग शॉप में अलग अलग इडलीज हमने ट्राई की थी। तो प्लीज़ वीडियोज़ कुछ एंड तक देखना और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आपने यहाँ की Idli कभी ट्राई की है क्या। तो वीडियो को एंड तक देखिए। तो फर्स्ट साउथ इंडियन ईटरी है आर्या भवन। तो देख सकते हैं इनका कोजी सा एसी एम्बियंस है, शेयरिंग टेबल सिस्टम है यहाँ पे और रश बहुत रहता है ज़्यादातर संडे सैटरडे, तो थोड़ा सा टाइम वेटिंग भी करना पड़ता है। तो आप अगर गए तो ये वेटिंग मुझे वर्थ लगा लगा था मैंने खाने के बाद जो, because food मुझे अच्छा मिला था। तो मैंने यहाँ पे इनका ब्राह्मण Idli ऑर्डर किया था, जो इनका स्पेशलिटी में आता है ब्राह्मण Idli, तो मैंने वो ऑर्डर किया था। उसके साथ में घी पोड़ी और ये वाटी Idli होती है, नॉर्मल Idli से अलग वाटी Idli. तो इनका कुछ मेन्यू कार्ड है, तो आप पॉज करके देख लेना ये। तो ये कुछ ब्राह्मण Idli में ना घी पोड़ी ये और सांभर और चटनी भी आया था। तो हम अभी ट्राई कर रहे हैं। तो मैंने ना फर्स्ट टाइम ऐसा कुछ ब्राह्मण Idli ट्राई किया था ये वाला, तो मुझे बढ़िया लगा था। तो मैं इस Idli को रेट करूँगा नाइन आउट ऑफ टेन। तो मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगा, अगर कभी आप माटुंगा ईस्ट गए तो ये Idli ज़रूर ट्राई करना, ब्राह्मण Idli. तो अभी हम आए हैं हमारे सेकंड लोकेशन पे, कैफ़े मैसूर। तो ये कैफ़े मैसूर में अभी हम एंटर कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी शेयरिंग टेबल सिस्टम है, बट मैं मिड वीक में आया था तो थोड़ा रश कम था। अगर सैटरडे संडे अगर आप आओगे तो वेटिंग करना पड़ता है। तो ये भी माटुंगा ईस्ट में ही है। तो इनका कुछ ये मेन्यू कार्ड है। तो मैंने यहाँ पे ना इनका खोटो Idli ऑर्डर किया था, जो कोकनी स्टीम Idli भी बोलते हैं, कोकनी स्टाइल में भी बोलते हैं, क्योंकि जैक फ्रूट का जो पत्ता होता है ना उसमें इसको स्टीम किया जाता है। तो कोकन एरिया जो है महाराष्ट्र में, वहाँ पर जैक फ्रूट्स के पेड़ होते हैं, तो इसे कोकन स्टीम Idli भी बोला जाता है। तो खोटो Idli मैं फर्स्ट टाइम ट्राई करने वाला हूँ। तो कुछ ऐसा दिखता है, डिस्प्ले में बताया इन्होंने खोटो Idli बोल के। तो हमारा खोटो Idli आ चुका है, देख सकते हैं कुछ ऐसा है। जैक फ्रूट का जो पत्ता होता है ना उसमें इसे स्टीम किया जाता है। उसके साथ में इनका जो सांभर है और चटनी भी दिया था। तो हम टेस्ट करेंगे कैसा है। तो मैं फर्स्ट टाइम ये खोटो Idli ट्राई कर रहा था। तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपने कभी ये ट्राई किया है क्या। तो ये टे, टेस्ट में तो बढ़िया थी। इसमें ना जैक फ्रूट का स्वाद आ रहा था, जो स्टीम किया था ना उस वजह से पत्ते का जो था ना स्टीम करते समय वो स्मेल उसमें उतर गया था, तो वो भी उसमें स्वाद आ रहा था। तो मुझे खोटो Idli भी बढ़िया लगा, थोड़ा सा मतलब हेल्दी साइड भी है कुछ साउंड कर रहा था, because जैकफ्रूट भी हेल्दी होता है, तो मुझे ये हेल्दी साइड अच्छा लगा ये थोड़ा, क्योंकि यूनिक लगा। नॉर्मल Idli के साथ प्लेन टेस्ट करता है ना, तो आप इसे खाली चटनी के साथ या खाली सांभर के साथ भी खाओगे या सादा भी खाओगे तो भी आपको कुछ अच्छा खा रहे ऐसा फील होगा, हेल्दी भी था। तो अभी हम थर्ड ईटरी में जा रहे हैं, वो है मद्रास कैफ़े, कैफ़े मद्रास। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा थोड़ा वेटिंग करना पड़ता है because ये ये सारे ईटरी में ज़्यादा फेमस है मेरे ख्याल से। तो यहाँ पे मुझे थोड़ा पंद्रह एक मिनट वेटिंग करना पड़ा, तब जाके मुझे टेबल मिला। यहाँ पे तो शेयरिंग टेबल सिस्टम सब जगह है मुंबई में, बट यहाँ पे देख सकते हैं रश कितना भरा पड़ा है। मैं संडे के दिन गया था यहाँ पे, तो कुछ इनका मेन्यू कार्ड है, आप पॉज करके देख लेना। ये विंडो से ना मुझे इनका किचन एरिया दिखा था, तो यहाँ पे इनका बैटर सब रेडी होता है सब मशीन में, तो वही उनका चल रहा था कि अगले दिन का जो स्टॉक बनाना है वो। तो मैंने यहाँ पे इनका ऑर्डर किया था, घी सांभर Idli ऑर्डर किया था। तो एक घी ऊपर से डाल के आया था, सांभर में Idli डाल के दिया था डायरेक्ट डुबो के उन्होंने, और चटनी दिया था साइड में। तो ये भी Idli मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहा हूँ। तो ये Idli मेरे एज़ कंपेयर टू मैंने जितनी भी अभी ट्राई की ना Idli, तो इसमें ये मुझे थोड़ी ज़्यादा सॉफ्ट लगी Idli और अच्छे से फर्मेंट हुई Idli लगी, क्योंकि ये प्लेन Idli भी थी और घी भी ऊपर से डाला था, सॉफ्ट अच्छा टेस्ट आया मुझे, और सांभर भी बढ़िया था, चटनी भी स्पाइसी नहीं थी, बढ़िया थी। तो मुझे ये Idli भी बहुत अच्छी लगी। तो हम अभी फोर्थ लोकेशन पर आए हैं, अय्यप्पम Idli. तो अय्यप्पम Idli तो मैंने ये स्ट्रीट स्टॉल लग रहा था मुझे पहले तो, बट ये भी बहुत फेमस है, आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पे भी संडे के दिन ही आया था, पर यहाँ पे भी बहुत रश है। तो इनका ना डाइनिंग एरिया ना ऐसा ओपन स्पेस में है, तो कुछ ऐसा था। तो फिर इनका अपना मेन्यू कार्ड पॉज करके देख लेना। तो ये एज़ कंपेयर टू जितना भी मैं अभी शॉप्स गया ना, इसमें थोड़ा सा कॉस्टली नहीं था, ये चीप रेट में था। तो ये कुछ मैंने यहाँ पे ना इनका प्लेन Idli लिया था, तो इसके साथ में सांभर था, चटनी थी और एक स्पाइसी भी चटनी थी। तो कोकोनट की चटनी और सांभर ही मैंने खाया because मुझे स्पाइसी इतना पसंद नहीं है। तो इनकी Idli आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट है। तो ये अय्यप्पम Idli तो मैं फर्स्ट टाइम गया था, इससे पहले कभी भी नहीं गया था। ये बाकी के कैफ़ेज़ में बहुत बार गया हूँ, बट अय्यप्पम Idli मैंने फर्स्ट टाइम विजिट किया था। तो मैंने यहाँ की Idli भी ट्राई की, तो मुझे ये, ये भी Idli एकदम अच्छी लगी। तो मैं ऐसा बोलने के लिए नहीं बोल रहा हूँ कि अच्छी लगी, because ये प्लेसेस फेमस है इसलिए नहीं बोल रहा हूँ। आप ज़रूर जाके कभी ट्राई करना। तो ये सब प्लेसेस में मुझे Idli ज़रूर जेन्युइनली मुझे अच्छी लगी, इसलिए मैं अच्छी लगी बोल रहा हूँ। तो अभी हम फोर्थ प्लेस आए हैं, होटल रामाश्रय। तो ये रामाश्रय होटल भी माटुंगा ईस्ट में ही है। तो यहाँ पे देख सकते हैं रोड पे लाइन लगी है, इतना वेटिंग होता है यहाँ पे भी। यहाँ पे भी मुझे दस पंद्रह मिनट वेटिंग लगा, फिर जाके मुझे टेबल मिला। तो देख सकते हैं इन्होंने पानी दिया था। फिर मैंने यहाँ पे ना घी पोड़ी Idli ट्राई किया था। तो घी पोड़ी Idli के साथ में ये थोड़ा सांभर भी देते हैं और चटनी भी देते हैं। तो यहाँ पे मेरे को इनका चटनी बहुत पसंद आया, जो कोकोनट का चटनी दिया था, और घी पोड़ी तो बढ़िया ही था। तो मैंने अलग अलग डेज पे अलग अलग जगह पे जाके ट्राई किया था, इसलिए आपको कभी कभी लग रहा होगा कि मैंने शर्ट्स अलग अलग पहने हैं। तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आपको मेरे वीडियोज़ कैसे लगते हैं, और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और subscribe कीजिए, सपोर्ट मी।